नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देवघर श्रावणी मेला का उद्घाटन आज पंचानवे दिनों का होगा मेला। Jharkhand के देवघर जिले में स्थित बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक बाबा बैद्यनाथ धाम में श्रावणी मेला का उद्घाटन आज होगा। आषाढ़ पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा के अवसर पर सोमवार को देवघर में लगने वाले विश्व प्रसिद्ध राजकीय श्रावणी मेला का उद्घाटन होगा। बता दें, Jharkhand बिहार सीमा dumka में मेले का उद्घाटन सूबे के कृषि मंत्री बादल करेंगे। इसकी सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। इस वर्ष श्रावणी मेला थोड़ा अलग होगा। एक माह तक चलने वाला मेला क्रमशः पंद्रह पंद्रह दिनों का चलेगा, लेकिन इसी बीच प्रथम पंद्रह दिनों के बाद एक माह का मलमास मेला लगेगा। यह मेला ढाई वर्षों में एक बार लगता है। बता दें, बाबा नगरी में जुलाई से अक्टूबर तक मेले का दौर चलेगा। श्रावणी मेले से शुरू होकर भादों के अढ़ैया मेला तक मेला वैसे तो हर वर्ष बाबा नगरी में लगता है। इस वर्ष उसी अवधि में एक माह का मलमास मेला भी लगने से पंचानवे दिनों का मेला देवघर में लगेगा। आज मंत्री पद की शपथ लेंगी दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी। Jharkhand के दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी सोमवार को मंत्री पद की शपथ लेंगी। अप्रैल में जगरनाथ महतो का निधन हुआ था। शपथ ग्रहण के एक दिन पहले रविवार को बेबी देवी ने ट्वीट किया, जिसमें लिखा था कि जन आकांक्षा और अभिभावकों के आशीर्वाद ने स्वर्गीय जगन्नाथ बाबू को हर क्षण तत्पर रहने की शक्ति दी। हमारे लिए झामुमो परिवार और संगठन विपरीत परिस्थितियों में साथ रहा है। जगन्नाथ बाबू से मिले संस्कार और दायित्व को सभी कसौटियों पर खरा रखने के लिए पुनः आप सभी के सहयोग, आशीर्वाद और दुआ की आकांक्षी हूँ। गौरतलब है कि शनिवार को घोषित किया गया कि दिवंगत शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो की पत्नी बेबी देवी मंत्री पद की शपथ लेंगी। Jharkhand में अगले 24 घंटे में भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में अगले 24 घंटे के बाद मानसून की सक्रियता में तेजी आएगी। इससे Ranchi समेत राज्य के कई हिस्सों में बारिश होगी। हालांकि 7 और 8 जुलाई तक राज्य भर में बारिश का पूर्वानुमान है। Ranchi के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि Ranchi समेत पूरे राज्य में 24 घंटे बाद मानसून सक्रिय हो सकता है। इससे राज्य के कई हिस्सों में बारिश होगी। संथाल में 3 से 4 जुलाई को कहीं-कहीं भारी बारिश होने का अलर्ट है। गौरतलब है कि दो दिन के विराम के बाद अब राज्य भर में फिर बारिश होगी। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि Jharkhand के कई जिलों में 6 से 15 जुलाई के बीच भारी बारिश होगी, जिसमें अब तक हुई कम बारिश की भरपाई हो सकती है। किसानों से खेतों को रोपाई के लिए तैयार रखने के लिए कहा गया है। 4 जुलाई को झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सबसे बड़ी कमेटी झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन की अध्यक्षता में 4 जुलाई को Ranchi के सोहराई भवन में होगी। इस बैठक में पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन, सभी सांसद, विधायक और मंत्रियों के अलावा केंद्रीय समिति के सभी सदस्य भाग लेंगे। विस्तारित बैठक होने की वजह से Jharkhand के सभी 24 जिलों के झामुमो जिला अध्यक्ष, जिला सचिव भी इसमें शिरकत करेंगे। Jharkhand के अलावा झामुमो के बिहार, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा कमेटी के प्रतिनिधि मंडल भी शिरकत करेंगे।
Jharkhand के मनरेगा कर्मियों ने चरणबद्ध आंदोलन का किया ऐलान। हेमंत सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए मनरेगा कर्मियों ने चरणबद्ध आंदोलन करने का निर्णय लिया है। मनरेगा कर्मियों ने कहा है कि 16 वर्ष तक लगातार सेवा देने के बावजूद हमारा नियमितीकरण नहीं किया जा रहा, जबकि हेमंत सोरेन ने सत्ता में आने से पहले हमारी सेवा स्थायी करने का वादा किया था। बता दें, Jharkhand के मनरेगा कर्मियों ने सरकार के खिलाफ आंदोलन शुरू करने की चेतावनी दी है। Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ की मोराबादी में रविवार को बैठक हुई, जिसमें सर्वसम्मति से आंदोलन करने का फैसला लिया गया। इस मौके पर संघ के प्रदेश अध्यक्ष जॉन पीटर बागे सहित मनरेगा संघ कार्यकारिणी ने हेमंत सरकार के अब तक के रवैये को मनरेगा कर्मी विरोधी बताते हुए कहा है कि चरणबद्ध आंदोलन के अलावा अब कोई रास्ता नहीं बचा है। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप अब करेगा ईडी का सामना। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से टेंडर फंडिंग मामले में पूछताछ होगी। सोमवार को ईडी की टीम Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में ही दिनेश गोप से पूछताछ करेगी। बता दें, Jharkhand पुलिस के लिए आतंक का पर्याय रहे पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश को अब ईडी के सवालों का भी जवाब देना होगा। टेंडर फंडिंग मामले में दिनेश गोप से ईडी की टीम Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में सोमवार से पूछताछ करेगी। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से ईडी सोमवार को जेल में ही पूछताछ करेगी। हजारीबाग से अवैध अंग्रेजी शराब की बड़ी खेप बरामद। Jharkhand के हजारीबाग प्रखंड के भगहर पंचायत से अंग्रेजी शराब की भारी खेप को पुलिस ने बरामद किया है। इस संबंध में थाना प्रभारी शंभू नंदन ईश्वर ने बताया है कि शनिवार शाम छह बजे वरीय पुलिस अधीक्षक हजारीबाग को गुप्त सूचना प्राप्त हुई कि चौपारण थाना अंतर्गत ग्राम गोली और जंगल में अवैध रूप से अंग्रेजी शराब को जमा किया गया था तथा कुछ शराब को एक टैंकर पर लोड किया जा रहा है। इस संबंध में पुलिस उपाधीक्षक सीसीआर आरिफ इकराम के नेतृत्व में पुअनी शंभू नंदन ईश्वर थाना प्रभारी और लक्ष्मण तिवारी एवं क्यूआर तथा सैट तिरसठ सशस्त्र बल के साथ टीम गठित किया गया। बीजेपी सांसद संजय सेठ के नाम पर फर्जी फेसबुक अकाउंट। बीजेपी सांसद संजय सेठ के नाम से फेसबुक पर फर्जी अकाउंट बनाकर साइबर फ्रॉड लोगों से पैसे की मांग कर रहे हैं। मामला सामने आने के बाद Ranchi के सांसद श्री सेठ ने फेसबुक पर अपने ओरिजिनल अकाउंट के माध्यम से लोगों से अनुरोध किया है कि ऐसे किसी भी अकाउंट पर विश्वास और लेन देन नहीं करें। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने फर्जी फेसबुक अकाउंट बनाकर पैसे की मांग किए जाने को लेकर प्रशासन से कार्रवाई करने और Jharkhand पुलिस से मामले में संज्ञान लेने को कहा है। फेसबुक पोस्ट पर सांसद संजय सेठ ने फर्जी अकाउंट के जरिए पैसे मांगने की बात साझा की है।
आंजन धाम से आई साध्वियों ने कांग्रेस नेता बंधु तिर्की से की मुलाकात। Jharkhand समन्वय समिति के सदस्य व कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि गुमला के सुप्रसिद्ध आंजन धाम समेत राज्य के सभी धार्मिक स्थलों का विकास, पुनरुद्धार और उसका आधुनिकीकरण करने के साथ ही वहां उपलब्ध सुविधाएं बढ़ाना राज्य सरकार की प्राथमिकता में शामिल है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand सरकार अपने इस दायित्व को तत्परता से पूरा कर रही है। 4 जुलाई से शुरू हो रहे सावन को देखते हुए रविवार को उनके आवास पर गुमला के प्रसिद्ध आंजन धाम से आई साध्वियों से मुलाकात के दौरान उन्होंने ये आश्वासन दिया। बता दें, Jharkhand के गुमला जिले के प्रसिद्ध आंजन धाम से साध्वियों का एक दल रविवार को पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता बंधु तिर्की से मिलने Ranchi पहुंचा। वहीं 4 जुलाई से शुरू हो रहे सावन को देखते हुए ये दल इनसे मिलने पहुंचा था। इस दौरान उन्होंने पर्यटन स्थलों के विकास को लेकर भरोसा दिया है कि Jharkhand सरकार पर्यटन स्थलों के विकास को लेकर तत्पर है। हावड़ा स्टेशन से Jharkhand की पांच नाबालिग मुक्त। रेलवे सुरक्षा बल ने हावड़ा स्टेशन से तस्करों के चंगुल से पांच नाबालिग लड़कियों समेत छह लोगों को मुक्त कराया है। बताया जाता है कि मुक्त कराए गए सभी लोग Jharkhand के dumka जिले के रहने वाले हैं। सभी बच्चे आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों से ताल्लुक रखते हैं। तस्कर बच्चों को लेकर बाईस आठ सौ सतहत्तर हावड़ा एर्नाकुलम अंत्योदय एक्सप्रेस में सवार होने वाले थे। इससे पहले ही तस्कर गिरोह के दो सदस्य गिरफ्तार कर लिए गए। इनकी पहचान रविशंकर देहाई उन्नीस वर्षीय और सैदिकुल इस्लाम पच्चीस वर्षीय के तौर पर हुई है। रविशंकर Jharkhand के dumka जिले के खजूर गांव का रहने वाला है, जबकि सैदिकुल इस्लाम पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले के शमशेरगंज थाना क्षेत्र का निवासी बताया गया। आरपीएफ ने सैदिकुल इस्लाम को मुख्य आरोपी बनाया है। वहीं आरपीएफ सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सैदिकुल इस्लाम पश्चिम बंगाल और Jharkhand के गरीब परिवारों के बच्चों को एकत्रित करता था। धन्यवाद।